Hello friends, welcome to high study. एक नई वीडियो में एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ आप लोगों का स्वागत है। Honourable supreme court of India की तरफ से 26 एंड 27 ऑफ सितंबर को एक एग्जाम करवाया गया था। यह एग्जाम किस पोस्ट के लिए करवाया गया था? तो JCA junior court assistant की पोस्ट के लिए यह एग्जाम ऑल इंडिया में करवाया गया था। अब कल यानी 7 अक्टूबर को honourable supreme court of India की साइट पर एक नोटिस रिलीज़ किया गया है। ये नोटिस किसके रिगार्डिंग है मैं आप लोगों को बता देता हूँ। जो आपका एग्जाम करवाया गया था उसकी जो ऑब्जेक्शनल जो answer key है वो जारी कर दी गई है honourable supreme court of India की तरफ से। हम लोग इस नोटिस को डिटेल में पढ़ लेते हैं। इस नोटिस में क्या क्या चीज़ मेंशन कर रखी है। सबसे पहले इन लोगों ने मेंशन कर रखा है the junior court assistant examination was conducted between 26 and 28 September. 2 दिन ये एग्जाम करवाया गया था चार शिफ्टों में। उसके बाद पॉइंट नंबर 2 मेंशन कर रखा है the question paper date wise shift wise of the computer based written test type MCQ of the said examination have been hosted on the website। यानी आपका क्वेश्चन पेपर वेबसाइट पर इन लोगों ने डाल रखा है ऑनलाइन। उसके बाद जो नेक्स्ट इन लोगों ने मेंशन कर रखा है कि आप लोग अपनी answer key के लिए जो भी आप लोगों को ऑब्जेक्शन करना है उसको प्रत्येक क्वेश्चन के 200 रुपये पर क्वेश्चन आप लोगों को पेमेंट करनी होगी। और जो आपका जो ऑब्जेक्शन होगा सिर्फ और सिर्फ किस तरीके से होगा, ऑनलाइन ये ऑब्जेक्शन आप लोग कर सकते हैं। कैसे ऑनलाइन ऑब्जेक्शन करोगे वो मैं आप लोगों को इस वीडियो के एंड में बता दूंगा। कब से ये जो answer key 7 अक्टूबर से आप लोग 11:30 PM यानी कल रात 11:30 बजे answer key release की गई है। और इसके जो कब से कब तक आप लोग देख सकते हो, 10 अक्टूबर 2022 तक रात को 11:30 बजे तक आप लोग अपनी answer key चेक कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट नंबर पर देख लेते हैं, पॉइंट नंबर 3 कुछ खास है नहीं इसमें। पॉइंट नंबर 4 पढ़ लिया आप। Interested candidate can submit their challenges if only in online mode, यानी कि आप लोगों का जो चैलेंज जो भी आप लोगों को सबमिट करना है वो किस तरीके से करना है, ऑनलाइन मोड में आप लोगों को अपना जो ऑब्जेक्शन है वो सबमिट करना है। उसके बाद से इन लोगों ने मेंशन कर रखा है कि जो answer key है ना, फाइनल answer key भी जारी की जाएगी, रिजल्ट से पहले जारी की जाएगी। तो मीन्स ये एक बार answer key और जारी की जाएगी, वो रिजल्ट से पहले जारी की जाएगी। उसके बाद इन लोगों ने एक चीज़ और मेंशन कर रखी है, the answer key after the challenges as settled by the expert will be treated as final. जो उसके बाद चैलेंजेज के जो answer key आएगी वो फाइनल answer key होगी, उसके बाद कोई और answer key नहीं आएगी। रिजल्ट के बाद से भी कोई answer key आप लोग चैलेंज नहीं कर सकते हैं। उसके बाद पॉइंट नंबर 7 मेंशन कर रखा है the candidate are advise to keep visiting the official website on latest. अगर आप लोगों को कोई भी अपडेट चाहिए तो honourable supreme court of India की वेबसाइट पर रेगुलरली विजिट करते रहिए। अब मैं आप लोगों को बता देता हूं कि आप लोग अपनी answer key कैसे चेक कर सकते हैं। answer key चेक करने का लिंक इन लोगों ने यहाँ पर प्रोवाइड करवा रखा है। इस लिंक को मैं आप लोगों को इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी प्रोवाइड करवा दूंगा, वहाँ से जाकर के आप लोग इस लिंक पर क्लिक कर लेना। तो चलिए मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ इस लिंक पर क्लिक करने के बाद क्या ऑप्शन आप लोगों के सामने आएगा। जैसे ही मैंने इस लिंक पर क्लिक किया है तो आपके सामने एक नई विंडो ओपन हो रही है। तो ये नई विंडो ओपन हो रही है, इस विंडो में हम लोग देख लेते हैं क्या क्या ऑप्शन आए हमारे पास। तो इसमें इन लोगों ने दो ऑप्शन दिए हैं। पहला ऑप्शन दिया है through application number and password, या तो आप एप्लीकेशन नंबर पासवर्ड के थ्रू लॉगिन कर लीजिए या फिर application and date of birth के थ्रू आप लोग लॉगिन कर लीजिए। चलिए मैं आप लोगों के लिए दूसरा ऑप्शन सेलेक्ट कर देता हूँ। जैसे ही आप लोग दूसरा ऑप्शन सेलेक्ट करोगे तो आपके सामने एक अलग विंडो ओपन हो जाएगी। अब ये जो विंडो ओपन हुई है, आप लोग इसमें आप लोग कैसे चेक कर सकते हैं, यहाँ पर आप लोग अपना एप्लीकेशन नंबर डाल लेना, एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पर एप्लीकेशन नंबर डाल लेना। उसके बाद यहाँ पर अपने आप लोग डेट ऑफ बर्थ डाल लेना। नेक्स्ट यहाँ पर एंटर सिक्योरिटी पिन डाल लेना, जो नीचे दे रखा है इन लोगों ने सिक्योरिटी पिन, इसको डालने के बाद यहाँ से आप लोग साइन इन कर लेना। जैसे ही आप लोग साइन इन करेंगे तो आपके जो ऑनलाइन पेपर हुआ था, जो भी शिफ्ट थी आपकी, उसकी आंसर की रिलीज़ हो जाएगी और उसके थ्रू ही आप लोग वहाँ से ऑब्जेक्शन कर लेना। अगर इसके बाद भी आप लोगों को कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप लोग मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। यही इन्फॉर्मेशन देनी थी। अगर आप लोगों को मेरे द्वारा दी गई इन्फॉर्मेशन पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं। अगर चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। एक रिक्वेस्ट हो रही है आप लोगों से, आपके जितने भी मार्क्स बन रहे हैं उसको कमेंट करके मुझे बता दीजिए, जिससे हम लोग एक कट ऑफ का एग्जैक्ट एनालिसिस कर ले कि आफ्टर आंसर की कट ऑफ क्या रह सकती है जूनियर कोर्ट असिस्टेंट की पोस्ट के लिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you.